हेलो वेलकम दोस्तों, और मैं आज आपसे बात करने वाली हूँ टीचर बनने के लिए सबसे बेस्ट कोर्स कौन सा है, बीएड या बीटीसी यानी कि DELED. तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं और नई शिक्षा नीति के तहत कौन से हुए हैं नए बदलाव, जो कि नई शिक्षा नीति 2019 में पारित किया गया है, उसमें कौन से न्यू बदलाव हुए हैं। तो चलिए हम आज आपको इस वीडियो में ये पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो अगर आप बीएड या बीटीसी करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें बताया गया है कि टीचर बनने के लिए बेस्ट कोर्स कौन सा है, बीएड या बीटीसी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड साथ ही में बेल आइकन दिख रहा होगा, अगर आप उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपका उसके पास नोटिफिकेशन जा सके। तो चलिए बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नई शिक्षा नीति 2019 के तहत कुछ खास बातें, जो कि क्या हुए हैं बदलाव, क्या नई शिक्षा नीति 2019 के तहत टीचर बनना मुश्किल है, तो आज हम इसी के बारे में बात कर ले कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो हम ये बता देते हैं कि नई शिक्षा नीति 2019 के तहत जो कि टीचर बनने के लिए इंटरव्यू हुआ करता था, वो अब इंटरव्यू ख़त्म कर दिया गया है। अब नई शिक्षा नीति 2019 के तहत टीचर बनने के लिए हमें कोई भी इंटरव्यू नहीं देना होगा। अब ये अच्छा ही हुआ क्योंकि इसमें कुछ भ्रष्टाचार हो रहा था, वो अब नहीं होगा। तो ये अच्छी बात है हुई है नई शिक्षा नीति 2019 के तहत। अब बात कर लेते हैं टेट। जैसे कि आपको पता होगा DELED करने के बाद हमें टेट या सी टेट करना पड़ता है, तभी तभी हम जाके सरकारी टीचर बन सकते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ, टेट या स्टेट टेट होता है, एक सेंट्रल टेट होता है। तो आपको जो भी आप करोगे उसमें 10% मार्क्स आपको मिलेंगे। और नेक्स्ट आ जाता है हमारा ten plus two plus graduation, इसमें भी आपको 10 मार्क्स ऐड किए जाएंगे। और जो मेन एग्जाम होता है 80 मार्क्स का, वो भी न्यू बदलाव हुआ है। तो इन तीनों को अगर हम इक्वल करेंगे तो हो गए हमारे 100 मार्क्स। तो जो 100 मार्क्स हुए हैं, इसी के तहत, इसी बेस पर हमें कटअप तैयार किए जाएंगे, कटअप तैयार होगी और इसी के बेस पर आपको नंबर दिए जाएंगे और सरकारी टीचर बनाए जाएंगे। तो ये थे कुछ नई शिक्षा नीति के तहत कुछ इम्पोर्टेंट बातें एंड बदलाव। अब बात कर लेते हैं बीटीसी एंड बीएड कौन सा बेस्ट होगा हमारे लिए। तो मैं आज आपको इन दोनों के बारे में फुल इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ। तो चलिए जान लेते हैं पहले बीटीसी यानी कि DELED.
जो पहले नाम BTC था, लेकिन 2017 में इसका नाम बदलकर DELED रख दिया गया। तो बात कर लेते हैं BTC की क्वालिफिकेशन यानी कि योग्यता के बारे में। तो चलिए, तो जो अगर आप BTC करना चाहते हो तो आपकी qualification ten plus two plus graduation होनी चाहिए और पचास परसेंट आपके पास मार्क्स होने चाहिए। जो जनरल है उनके लिए जो ग्रेजुएशन किए हैं बीए, बीकॉम, बीएससी किसी भी सिलेबस से, किसी भी सब्जेक्ट से, उनका जनरल का पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जो एस सी एस टी है उनके लिए तो फाइव परसेंट की छूट की गई है। तो ये क्वालिफिकेशन। और भी इसमें इम्पोर्टेंट बात ये है कि जो BTC है इसमें इंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, ये आपको पता होना चाहिए। जो BTC का काउंसलिंग होता है इसमें इंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, और जो बीएड होता है उसमें वो काउंसलिंग इंट्रेंस एग्जाम के बेस पर होता है। बिना इंट्रेंस एग्जाम के आप। तो अब हम बात कर लेते हैं BTC की कुल कितनी सीटें हैं। तो BTC की कुल टोटल सीट टू लाख इक्कीस हज़ार तक टोटल सीटें हैं। और अब बात कर लेते हैं गवर्नमेंट गवर्नमेंट एंड प्राइवेट में कितनी सीटें हैं। तो जो गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें दस हज़ार छः सौ प्लस सीटें आने वाली हैं, और जो प्राइवेट है उसमें two lakh two lakh plus दस हज़ार सीटें आने वाली हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं फीस के बारे में कि BTC फीस कितना लगता है गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेजों में। तो जो गवर्नमेंट की कॉलेजें होती हैं उसमें दस हज़ार फीस लगता है, और आपको पता ही होगा BTC टू इयर्स का होता है तो दस दस हज़ार का फीस लगता है। और जो प्राइवेट स्कूल है उसमें दो ईयर का मिलाकर अस्सी हज़ार, मतलब कि फर्स्ट ईयर में चालीस हज़ार एंड सेकेंड ईयर में चालीस हज़ार, तो कुल अस्सी हज़ार रुपये लगते हैं प्राइवेट कॉलेज में BTC में एडमिशन लेने पर। तो ये हो गई हमारी BTC. अब हम बात कर लेते हैं इसमें, और ये पूरा मेरिट के ऊपर ही होता है, इसमें इंट्रेंस एग्जाम नहीं होता, ये आपको इम्पोर्टेंट है, याद रखना है। अब बात कर लेते हैं कि आपका एडमिशन प्रोसेस क्या होने वाला है। तो अभी मैंने बताया ten plus two plus graduation को मिलाकर आपका मेरिट तैयार किया जाएगा, और ग्रेजुएशन में आपके पचास परसेंट होने चाहिए, इसी पर मेरिट बनाया जाएगा और इसी पर आपका काउंसलिंग भी किया जाने वाला है। और इसके बाद कर लेते हैं पोस्ट, आपकी पोस्ट कितनी लेवल तक ऊपर नीचे जा सकती है। तो आप इसमें ये कोर्स करने के बाद आप primary teacher, junior teacher, और मेन पोस्ट है इसमें आप बी एस ए बन सकते हैं, जो कि बहुत बड़ा पोस्ट होता है बी एस ए का, ठीक है। तो आपको इतनी सारी प्रमोशन मिल सकता है, हेडमास्टर भी बन सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ा पोस्ट है बी सी बी एस ए, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं, तो ये पूरी जानकारी थी आपको BTC के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं बीएड। तो बीएड में क्या प्रोसेस है, क्या योग्यता है, उससे बेस्ट है या उससे थोड़ा लो, तो अब हम आपको इसी में के बारे में बात करने वाले हैं। तो जैसे आपको बता दें, जो बीएड की क्वालिफिकेशन होती है, जो योग्यता होती है, वो सेम वही है, ten plus two plus graduation, पचास परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। जनरल के पचास परसेंट से अगर ग्रेजुएशन में मार्क्स नहीं होंगे तो आप ये फॉर्म नहीं फिल कर फिल कर सकोगे। और जो एस सी एस टी है उनको बस क्वालिफिकेशन जो वो है वो ग्रेजुएशन पास होने चाहिए, वो बी ए हो, बी कॉम हो, बी एस सी हो, कोई भी सिलेबस या कोई भी सब्जेक्ट से हो, ठीक है। तो बात कर लेते हैं इसमें मेन इंपॉर्टेंट क्या है, मैं आपको बता दूँ। बीएड जो है, बीएड जो कोर्स है इसमें इंट्रेंस एग्जाम होता है, तभी जाके आप इसमें सेलेक्ट हो गए, आपका रैंक देखा जाएगा, उसी के हिसाब से आपको गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो अब आप देखिए, जो BTC था उसमें इंट्रेंस एग्जाम नहीं होने वाला था, उसमें मेरिट पर काउंसलिंग किया जाता है, बट इसमें इंट्रेंस एग्जाम होगा, उसी के बेस पर आपकी काउंसलिंग की जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसमें सीटें कितनी हैं। तो बीएड में कुल सीटें हैं दो लाख पंद्रह हज़ार, तो ये कुल सीटें हैं बीएड की। और BTC में कुल सीटें थी दो लाख इक्कीस हज़ार कुल सीटें थी। अब बात कर लेते हैं गवर्नमेंट सीटें कितनी है और प्राइवेट सीटें कितनी हैं बीएड की। तो जो गवर्नमेंट सीटें हैं वो दस हज़ार प्लस हैं। मैं ये बात बीएड की कर रही हूँ, तो सेम ही है सीटें, तो सेम ही है BTC या बीएड की, है ना। और जो प्राइवेट है उसमें दो लाख प्लस सीटें आती हैं बीएड के सीटें जो प्राइवेट कॉलेज में मिलेगी आपको। और फीस आपको कितनी मिलनी है, तो फीस आपको जो बीएड में देना है वो सरकारी स्कूल में पाँच हज़ार और जो प्राइवेट स्कूल है उसमें आपको टू ईयर में बयासी हज़ार देना है, फर्स्ट ईयर में इक्यावन हज़ार देना है और सेकेंड ईयर में कुल फीस आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं एडमिशन क्या होगा आपका। तो एडमिशन आपके जो एक्सपीरियंस एग्जाम दिए होंगे उसी के रैंक के हिसाब से आपको गवर्नमेंट कॉलेज या सरकारी कॉलेज या फिर प्राइवेट कॉलेज प्रोवाइड की जाएगी। अब बात कर लेते हैं पोस्ट के बारे में। तो आपको पोस्ट इसमें आपका देखिए आपका प्राइमरी टीचर बन सकते हो, जूनियर टीचर, और इसमें बहुत प्रमोशन होता है, आप प्रिंसिपल भी बन सकते हैं और इसमें भी आप बी एस ए बन सकते हो। तो ये दोनों कोर्स है, मैंने आपको इसके बारे में सभी बता दिया है। तो अब आपको ये सोचना है कि आपके लिए ये बेस्ट कौन सा कोर्स होने वाला है। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपके लिए सबसे बेस्ट कोर्स कौन सा है जो टीचर के, टीचर, सरकारी टीचर आपको बना सकता है। ठीक है, तो मैं आपको इस वीडियो में बस यही जानकारी देने वाली थी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो फिर मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.